solan में congress ने पत्रकार वार्ता का आयोजन किया, जिसकी अध्यक्षता जिला महासचिव rohit sharma ने की। शर्मा ने भाजपा पर वैचारिक हमला किया और बताया कि भाजपा पूरी तरह से मुद्दा वहीन हो चुकी है और उनके पास मात्र मोदी का व्याख्यान करने के अलावा कुछ नहीं है। उन्होंने कहा कि आज महंगाई चरम पर है, जनता त्राही त्राही कर रही है, लेकिन भाजपा केवल वायदों की फसल एक बार फिर से चुनावी रणभूमि में बोना चाहती है, जो congress इस बार नहीं होने देगी।
solan में congress ने प्रेस वार्ता का आयोजन किया। प्रेस वार्ता की अध्यक्षता जिला के महासचिव rohit sharma ने की। rohit sharma ने भाजपा पर जमकर वैचारिक हमला किया और बताया कि भाजपा पूरी तरह से मुद्दा बहीन हो चुकी है और उनके पास मात्र मोदी का बखान करने के अलावा कुछ नहीं है। आज महंगाई चरम सीमा पर है, जनता त्राही त्राही कर रही है, लेकिन भाजपा केवल वायदों की फसल एक बार फिर से चुनावी रणभूमि में बोना चाहती है, जो congress इस बार नहीं होने देगी। इस मौके पर जिला solan के महासचिव rohit sharma ने बताया कि भाजपा फर्जी राष्ट्रवाद के सहारे हिमाचल में जीत हासिल करना चाहती है। उन्होंने कहा कि भाजपा के सांसदों ने 5 वर्षों में प्रदेश के विकास के लिए क्या किया, इसको लेकर भाजपा वोट नहीं मांग रही है। उनके पास कोई चुनावी मुद्दे नहीं रह गए हैं, इसलिए वे मोदी और राष्ट्रवाद के मुद्दे को लेकर फिर से हिमाचल की जनता में भ्रम फैलाना चाहती है। उन्होंने भाजपा नेताओं को चुनौती देते हुए कहा कि अगर भाजपा में दम है तो वे जनता के समक्ष अपने विकास का रिपोर्ट कार्ड प्रस्तुत करे।
चुनाव में पिछले कुछ समय से समाचार पत्रों के माध्यम से एवं वेब पोर्टल्स और न्यूज़ चैनल्स के माध्यम से बार बार एक बात सामने आ रही है कि हिमाचल प्रदेश से जो भाजपा के चारों घोषित प्रत्याशी है वह केवल और केवल जो है वह राष्ट्रवाद के नाम पर और मोदी के नाम पर वोट मांगकर लोगों को गुमराह कर रहे हैं। हमारा प्रश्न जो है congress पार्टी का, उनसे सीधा प्रश्न ये है कि क्या पिछले 5 वर्षों में किसी भी सांसद ने प्रदेश के अंदर कोई काम नहीं किया? उनका क्या रिपोर्ट कार्ड है जो उन्होंने कार्य किए, और कौन सी ऐसी बड़ी योजना है जो वह हिमाचल के अंदर लेकर आए? असलियत यह है कि भाजपा ने कोई काम जो है वो इन 5 वर्षों में नहीं किया, ना कोई नई योजना लाई हिमाचल में, और हिमाचल के लोगों के साथ सरासर एक धोखा किया है। बोलने के लिए उनके पास कुछ है नहीं। अगर उनसे सवाल करो तो उन सवालों का जवाब जो है वो भाजपा के लोगों के पास है नहीं। इसीलिए जो है वह मुद्दों को मुद्दाविहीन होकर केवल और केवल मोदी के नाम पर और राष्ट्रवाद, फर्जी राष्ट्रवाद के नाम पर वोट मांग रहे हैं। हमारे देश के प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी ने एक नारा दिया था अच्छे दिन का।
अगर आज अच्छे दिन आ गए हैं, जो कि भाजपा के लोग बोल रहे हैं कि अच्छे दिन आ गए हैं, तो मैं उनसे पूछना चाहूँगा कि वह अच्छे दिनों के नाम पर वोट क्यों नहीं मांग रहे हैं लोगों से और लोगों को गुमराह क्यों कर रहे हैं? क्यों आज मोदी जी को सेना की जरूरत आन पड़ी और वो सेना के नाम पर वोट मांग रहे हैं और फर्जी राष्ट्रभक्ति के नाम पर वोट मांग रहे हैं, ना कि अच्छे दिनों पे, ना कि अपने किए गए कार्यों के नाम पर।
तो ये था आज दिन भर कार्यक्रम। फिर हाजिर होंगे नई गतिविधियों के साथ। आप जुड़े रहिए HTODAY के साथ। नमस्कार।